अगे वेरी वेरी गुड़े इवनिंग तो आज एक खास और एक नुव टॉपिक के साथ में अपने सेशन को स्टार्ट करने जा रहे हैं और सेशन का नाम है इंवेस्ट्मेंट मल्टिप्लायर तो आये सबसे पहले समझते हैं कि मल्टिप्लायर है क्या ये कोशन्स इन कोशन्स पर हम बाद में आएंगे इसको रीड भी हम बाद में करेंगे सबसे पहला सवाल यही है कि मल्टिप्लायर क्या होता है तो आए कुछ इसके कहाने से सुरुवात करते हैं देखे एक समय था जब शहर में राज्ये में आकाल की सिती पैदा हुआ करते थे जब आकाल पढ़ जाये करते थे तो जो राजा महराजा है उस समय निर्मान कारे में लग जाते थे मतलब जो राजा महराजा होते थे वो नहरे बनवाने में इमारतों को बनवाने में इस तरफ जो है वो लग जाये करते थे ऐसा क्यूं होता था सवाल ये है क्योंकि जब आकाल की सिती पैदा होते थे जब बेरुजगारी की एक अवस्था पैदा होते थे जहापर उनको काम पे रखने के लिए उनको काम देने के लिए जो राजा महराजा हुआ करते थे या तो उनसे क्या बनवा लिया तालाब बनवा लिया या फिर नहर उनसे बनवा लिया या कोई इमारत इनसे बनवा लिया और बदले में उसको पैसा देते थे अब वो जो उनको पैसा बदले में देते थे तो उन पैसों का होता क्या था उन पैसों का वो market में जाकर करके demand करते थे तो market में demand करने से क्या होता है कि demand create होती है and goods and services जो है वो double up होना शुरू हो जाते हैं अगर आप ही देखेंगे आपके गली महले में इस चीज़ की डिमांड है बट वो फुल्फिल नहीं हो पा रही है तो आप खुद ही उतर जाएंगे उस चीज़ की डिमांड को फुल्फिल करने में क्योंकि आपको लगेगा यहां पर प्रॉफिट है तो इसी तरीके से राजा मंदी के समय में आकाल की सिती में मंदी के समय में राजा महराजा को मालूम तब कि मंदी के वस्ता इसलिए बनी हुई है क्योंकि यहां पर लोगों का डिमांड का जो लेवल है मान का जो इस तरह वो क्या है ? पालम्स को फेज करना पड़ता है example के लिए देख लिजी, example समझे, कि मान लिजी भारत इंडिया के अंदर अगर लोग अपने demand को law of demand हो जाए, demand जो है वो कम हो जाए, low level of demand हो जाए, तो क्या सिती बनेगी, जो factory में जो माल बन रहा है, क्या वो पूरी तरह की से बिख पाएगा, वो बिल्कुल भी नहीं बिख पाएगा, और उसकी वज़े से क्या समस्या पाइदा होगी, उसकी वज़े से समस्या ये पाइदा होगी, कि उदो unsold stock करे जाएगा उनके पास में, और unsold stock के वज़े से क्या होगा, कि वो employee को थोड़ी दिर के लिए वो बिखा देंगे, काम से, वो लेंगे, जब माल जब पाइदा होगी, उनकी जेब में पैसा नहीं, अब उनकी जेब में पैसा नहीं है, तो बताइए वो market में जाके क्या demand करेंगे, तो जो पहले problem economic की क्या थी, कि law level of demand थी, तो अब economic की problem ये solve नहीं होगी, ये problem और बढ़ जाएगी, मेरी बात आप समझ रहे हैं, मैं क्या समझा नहीं कोशिश कर रहा हूं कि आप इस बात को समझ रहे हो, तो आप पहले इस कहानी को समझेगा, मैं investment multiplier पर आपको लेकर करके आ रहा हूं, पूरी तकर सीची समझाओंगा, अब आपके mind में कुछ चीज़िए अगर mix हो गई हैं, तो मैं दुबारा repeat कर देता हूं, देखिएगा, एक कहानी समझ की सुरुवात करते हैं, मान ले कि मांग का इस तर हो जाए कम, और ऐसा होगा कब, ऐसा जब होगा, कि जब लोगों के pocket में पैसा ना हो, जैसे कि लोगडाउन के समय की मैं अच्छी से कहानी बताता हूं आपक जैसे ही लोगडाउन तो खेर एक ऐसा समय था, जहां पर सब लोग अपने घर में थे, लेकिन जैसे ही लोगडाउन खुला, तो खुलते ही बाजार में जो है मंदीर देखने को मिली, क्यों? क्योंकि लोगों के पास में लोग 2-2, 3-3 महने से घर में बैठे वे थे, लोगो जब पैसे की कमिटी, इसमें लोग सिरफ नैसेसरी चीजों को ही लेते थे, अधर चीजों को सोड़े समय के लिए उन्होंने अवोइड करा, कि भया, चौपिंग करना, घूमना, इवन एजुकेशन तक भी, यह सारी चीजे क्या होगा, अवोइड करा, क्योंकि अभी इतना नहीं पैसा था कि उसको नैसेसरी चीजों को हम अपने लिए अविलेबल करवा पाएं, तो बाजार में क्या देखने को मिला, पैसा कम है, तो डिमांड भी कम हुआ, डिमांड कम हुआ, तो बिचारे बाजार में अगर आप देखेंगे, जो फैक्टरियां है, जो फर्म है, जा वो कुसी कोल्डरिंग की हो, या चिप्स की हो, या कपड़े की हो, वो बिचारा जोंका माल बना वा तो वो बिकीनी रहा है, तो उनके पास में अनसोल्ड स्टोक जमा हो गया, और जब अनसोल्ड स्टोक जमा हो गया, तो फिर क्या हुआ, उस सितिते में आपने ये केजी से निकाला गया तो लोगों काम पे से फिर निकाला गया उनका माल ही नहीं बिकरा है तो और बनाने के जुरत क्या जब और अभी बनाना ही नहीं तो फिर इनको बिठाकर सली देने का मतलब ही क्या तो काम से निकाल दिया और जब काम से इनको निकाल दिया तो फिर ये प पूरी तरीके से अब लेक अफ डिमांड की जो पालन थी वो सॉल में वो और ज़्यादा बढ़ गई पैसे और कम हो गए और डिमांड कम हो गया एकनामी के अंदर और जब डिमांड का लेबल और कम हुआ तो अंसोल्ड स्टोक और बच गया तो इस तरीके से फिर विरुजग महराजा हैं और आप इस सिति को समझ पा रहे हैं कि सिति क्या है लोग पासे पैसों का अभाव आया मांग के स्थर में कमी आई तो जो फॉर्मो निफ्लक्शन करना कम कर दिया अनिंप्लोइमेंट जन्नीट हुआ और जो है लैक अफ मनी और देखने को मिली उसके इस लैक अ कम जरूर होंगे लेकिन यह रेट कम होना ज्यादा खतरनाक साबित हो जाता है एक बार बताओ चीजे मुझे अगर जॉब है मेरे पास में चीजे महंगी मिल रही है तब भी मैं ले पाऊंगा अब जब मेरे पास में जॉब ही नहीं है चाहाए वो सस्ती मिले तो वो तो मैं बड़ी खतरनाँ सिचुएशन डबल अप हो जाती है जहाँ पर अणिफलेमेंट जन्नेट होता है विरुजगारी और यह एक ऐसा चेन मंता है जो अनिफलेमेंट पर अनिफलेमेंट और यह चेन पूरी तरीके से कि के नॉमी को अपने गिरफ्त में कर लेगा बात सम्झे स अब बात करते हैं हम यहाँ पर कि इस प्रॉलम से कैसे निकला जाए तो सबसे पहले जहांपे प्रॉलम की सुरुआत हुई थी, वहीं पर हम इसका सुल्लिशन भी है सुरुआत कहा से हुई थी, लोग पास से पैसा नहीं था जिसकी वएसे क्या हुआ कि लोगों ने डिमांड की कमी करी अंसोल्ड स्टोक रहे गया फिर उसके बाद वही बिरुजगारी आई दैन उसके बाद फिर लैक अफ बनी हुई ये पूरा का पूरा जो है साइकल चलता रहा तो इस प्रॉल्लम को सॉल्व वहीं से करेंगे क्या क पासा कैसे डालें गे उंवा प्राजा महराज्या किया करते थे गर करके कि पैसे उसको बिइभा दिया यह यह जूँरा अगर पैसे देना ही तो कोई क terrorism करो लो इसलिए राजा महराजा उस समाने में मंदी की सितिति Gmail शाला बनाने लग जाते थे वो कोई इमारत बनाने ला थे वो नहर बन्वाने लग जाते थे जिससे कि लोगों के पास में क्या जाए पैसा जाए अब जब लोगों के पास में पैसा जाएगा तो लोग दिमांड करना सुरू कर देंगे और जब दिमांड करना सुरू कर देंगे तो वह उन्सोल्ड स्टोक फिर बिकरने लग जब लोगों को काम भरक में लग जाएगी तो फिर लोगों के जब में पैसा आङे लाएगा लोग पर और लिमांड करेंगे और और करेंगे फिर और फर मेंश की सदेंगी और में में employment journey होने लग जाएगा goods and services का flow बढ़ने लग जाएगा और लोग उसको buy करने के लिए capable भी रहेंगे तो एकनौमी आगे चली जाएगे तो कहीं न कहीं recession में मंदी में ऐसी situation में लोगों की जेब में पैसा डालना बहुत जरूरी है और उसको हम क्या कहते हैं इसको हम इसको हम क्या बोलते हैं बच्चे इसको हम कहते हैं investment कि जुराजा महारा जाजा पैसे लगा थे ते कभी इमारत बनवाओ नहरे बनवाओ तलाब बनवाओ तो वो तो राजय महारा की समय की बात है आज के समय की मैं बात करता हूँ आज भी गवर्मेंट investment करती है ऐसे situation में अब पाकिस्तान जिससे पूरी से ठब बैठा हुआ है वहाँ पर भी उसकी economic को चलाने के लिए गवर्मेंट को वहाँ पर investment करने की requirement है बड़ गवर्मेंट इन्वेश्मेंट कैसे हो सकता है फूर एक्जामपल गवर्मेंट स्कूल का इंफसक्ष्य डवलब कर दे रोड का इंफसक्ष्य डवलब कर दे ठीक है ना रेलवे का इंफसक्ष्य डवलब करने लग जाए इन सब चीजों में क्या होगा इसको कहते हैं इन्वेश्मेंट क्लियर है और इस इन्वेश्मेंट के साथ साथ में और भी वह सारे रीजन्स है कि टेक्स कम कर दे गवर्मेंट गवर्मेंट अगर टेक्स अपना कम कर देती है तो क्या होता है आपको पता है गवर्मेंट ने अगर अपना बोला कि हम आपसे का टेक्स इत तन्खा एक लाग रुपे में एक्जांबल की समझा रहा हूं तो कहते हैं मैं 10% टेक्स लूँगा तो 10% टेक्स लेने के बाद उस प्रैक्ति के पास में बचेगा कितना नब्य हजार पर बचेगा और अगर यहां पर यह टेक्स का मुझा पांच परसेंट तो उस पर बचेगा कितना उस पर पिच्छाणा वह जार बचेगा तो इसको कहते हैं डिस्पॉजबल इंकम ज्यादा बचेगा और ज्यादा इसको बोलते प्राइव ज्यादा बचेगा उस पर एक्स्पेंस करने की इसकी capability बढ़ेगी जिससे डिमांड जननीट होगा और एकोनामी फिर से employment की तरफ आगे बढ़ जाएगा तो सरकार investment कैसे करती है एक तो होता है इंफासक्चर डवलप करके इंफासक्चर में क्या कैचीव डवलप कर सकती है इंफासक्चर में वो schools, building, hospitals, मतलब की education infrastructure, health infrastructure, transportation infrastructure, communication infrastructure इस तरगी के infrastructure पर गवर्मेंट क्या करती है इंवेस्टमेंट करती है इससे लोगों को employment जिससे लोगे पास से पैसा जाए और वहां से फिर demand का level बढ़े और और investment करने के अलग लग वे हैं जैसे कि bank के क्या करेगी कि इस situation में bank को इसी तरीके से tax rate को कम कर देगी तो गवर government क्या करेगी infrastructure को develop करने लग जाएगी और जिसने यहां पर अगर आप देखते हैं और अजब भी government investment करती है अब example के लिए जरह समझेएगा अब अब वा क्या पहले मेरी national income थी एक हजार करोड़ कि ठीक है पहले मेरी national income थी कितनी एक हजार करोड़ अब मैं यहां पर बात करता हूं कि अपने अब इस समय investment हुआ investment में चेंज हुआ डेल्टा आई investment इंवेश्मेंट कर दिया भाई साब 200 क्रोड़ का सरकार में तो बताएए अब investment करने से national income इतनी रहगी बढ़ेगी इस investment करने से national income बढ़ेगी इस investment से क्या होगा लोगों की demand बढ़ेगी लोगों की demand बढ़ने से क्या होगा एंसोल्ड स्टोक्सोल्ड होगा फर में और पर यूज करेगी और प्लक्षन के लिए इंप्लोय में इंपलोय करेगी और उनकी वहाँ पर आमधनी होगी गुड्स सर्विसस का द्लक्षण बढ़ेगा और बलेगा मतलब कि जो उस नैशनल हuate ऐब बढ़ेगा आप मेरा नेशनलल सु करूड आया कि इनवेस्टमेंट के रिश्पेक्ट में नेशनल कि इनकम कितने टाइम्स हो गया सब्किर सके नाही हो ही हम बोलते है multiplier मेरी बात समझे clear है जिसको हम किसे रिपरसंट करते हैं के से तो multiplier equal to क्या हो गया डेल्टा y upon डेल्टा आई यह बात समझ में आई या नहीं आई कि चेंज इनिकम डिवाइडी बाइए चेंज इनिवेस्टमेंट में चेंज करने के रिस्पेक्ट में 9 6 1ंकम में कितने टाइम मटलब कर ने इसको बोलते हैं इसकों के से Lee present करते हैं ठीक और इसका फॉर्मॉला मेरे पास में यह हो गया बताइए कर ग्ले है कि मैं किसी ब enorme किसी घुरूर पूचunu गे पॉस्छी अपके जो अलग लग फॉर्म्रा। क्लियर है जी तो मेरी इंकम कितनी हो गे थी इंकम मेरी हो गे थी देखा जाता है चोदा सो क्रोर क्लियर है जी बात समझे कोई किसी बच्चे को तो प्लीज क्लियर है डिल्टा वाई चार सो क्रोड तो इंकम कितना है मेरा चोदा सो क्रोड क्लियर है जी तो पहले 200 करा था 400 इसका दिये तो ये मेरे पास में क्या गया इंवेस्मेंट मैल्टिप्लायर आ गया किसी को डाउट है तो प्लीज पूछ लेंगे अब आप देखेगा कि देखें इनकम कुछ चीज़ समझेगा पहले आप इनकम कंजम्शन सेविंग या फिर इसको आप इन्वेस्टमेंट भी गोल दीजिए कि ऐसे लेते हैं आशा कुरोड कर लेते हैं 800 और सेविंग कर लेते हैं 200 जाएं इंकम च्राइब समझ गहें यहां से कोछी निकालना चाहा रहा हम निकालना चाहा यहां से सब्सेर पहले क्या की वेल्इव इन्मेश्मिन मोंटीप्लार डेल्टा य अपॉन डेल्टाφ candidate ठीक है इंकम में जो चंज हैए पांग सो हैं और इन्मेश्मन टेइश न century उच्जों होता i equal to s, तो five times क्या value मेरी के की value ऐए, यह अगर यह ही पर मैं mpc निकॉलू, तो change in consumption divided by changing income, कि income में जो change आया सब कितना time, consumption में चला गया, consumption में change कितना आया है मेरा, 200, और income में कितना change आया है, 500 क्रोड, तो कितना है, 0.4, clear है जी, बात समझे या नहीं समझे किसी को कोई डाउट है तो पूछ लीजिए किसी को डाउट है तो पूछ लीजिए यानि ये खुस्बूख कितनी परानी बात कर रहे हैं कि Y equals to C plus S होता है I equals to S भी होता है एक सिकेंड इसमें क्या कुछ गरबड़ कर दी हमने हैं यहां 200 डाला था 300 डालेंगे 500 यह बात सही है 200 बटे 500 0.4 और investment multiplier गल्थ कर दिया था न हमने हैं के इक्वल्स टू डेल्टा आई स्वरी डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा आई इंकम में कितने टाइम जानना है मुझे बिस रिस्पेक्ट टू इन्वेस्टमेंट तो कितना चाहिए इन्वेस्टमेंट में 300 ठीक है और इंकम में कितना चाहिए है वेटा 500 ठीक है तो सॉल करेंगे तो क्या है वन पॉइंट तीन इकम तीन दो तो तीन चीक अठारा तीन चीक अठारा वन पॉइंट आप संतुस्टी है आतमा को एंपी सीक्वल सु 0.4 अब एक चीजरा समझीएगा देखिए मैं बहुत चीज़ी बता रहा हूं आपके सारे थियोरी आसान हो जाएगे बड़े ध्यान से पढ़िएगा एक चीजरा समझीए आप क्या समझीए कि एंपी सी क्या बताता है आप एक बास मुज़के ख़र मैं पीज़ी निकालनी सकता क्या वन मैनेश एंपीसी करके निकालों गो तो एंपीसी तो होता है तो क्या जागा जगए 0.6 होगा और दो बता या नहीं होगा बता लुए तो आप ऐसे निकाल लुए चेजिए इन्वेस्टमेंट और चेजिए इंकम से कि चेजिए इन्वेस्टमेंट डिवाइद इंकम तब भीए आपको फॉइंट 60 आएगा यह बात समझे यह या नहीं समझे यह कुछ बताने जा रहा हूं आपको बताने जा रहा हूं रिलेशन्शिप बिडबीन MPC 1- MPC equals to क्या आओ गया कि income के change का कितना time saving में चला गया जैसे मैंने यही पर अभी थोड़ देरे पहले करा कि 1- MPC कितना है 0.4 तो 0.6 यह बता रहा है कि income में जितना change आया उसका 0.6 time saving में जा रहा है मतलब investment में change clear है जी मेरी बात समझे income में change का income में change का income में change का 0.6 investment में चला ग इंकम का 0.6 इस read ऐसे की ट से कितना हमारा सेविंग में चला गया उसका 0.6 एसनल नहें आ इसको वह रहे हैंच पर शम्द्धन हो गया इसका कितना time सैंग Karma 6 चला गया बात समझाइं делать समझे तो अगर आप यहां पर यह क्या आपके पास में में कि लगड़े दिल्टा फ्राइए तो डेल्टा क्या ता चमरा क्ले मैं के विल्फळर क्या निका भी पच्चास पट की टि फी न् चलेग no सोल करो जब से करो तीनकर तीन और 2 और यह सब्सक्राइब अपकि और दीक्ति इनएख द। देखो, तो investment multiplier का alternate way क्या हो गया, क्या हो गया आपके पास, यह क्या था आपका, यह point हटागे नीचे जूरो लगा है, तो basically क्या हुआ, कि k equals to delta y upon delta i investment में change जो किया, उसका कितना times income में change आया, या फिर k equals to आपका one upon mps same value देगा, या फिर k equals to one upon one minus mpc, basically mps को ऐसे बली सकते हैं, तो investment multiplier के तीन formula बने या नहीं बने, बताईए, बताओ भईया, हाँ और ना कर दो जल्दी से, और बताओ, बताओ जी, ये तीनों बातें आपको सौझ में आई, बस यी बताओ आदो आप, कि तीन formula कैसे बने, ये क्या है, कि income में change का कितने times saving में जा रहा है, मलब investment में जा रहा है, और एक equilibrium economy में क्या होता है, i equals to s होता है, समझे, तो यहाँ पर saving में, MPS को basically आप क्या बोल सकते हैं, delta I भी बोल सकते हैं, तो कोई फरक नहीं पड़ता है इसमें, तो income में change का कितने times investment में जा रहा है, और investment multiply रहे ही क्याता है, तो यह ऐसे भी निकल सकता है, और MPS को हम ऐसे भी लिसकते हैं, मेरी बात समझे, clear है, और आप basics आप, relation को अगर आप बताने जाई रहे हो, तो पहले आप basics आपके clear होने चीए, तब relation बताओगे, पहले यहाँ तो clear है, यहाँ पर देखो, आपको पता है कि numerator and denominator में, denominator जितना बड़ा होता चला जाएगा, value आपकी उतनी छोटी होती चली जाती है, इस बात को मानत हो, यह कभी भी जब आप division करते हैं, तो denominator जितना बड़ा होगा, value रिजल्ट उतना ही छोटा आता है, नहीं समझे मेरी बात आप, अब देखो, 10 divided by 2 क्या आएगा, 5, और 10 divided by 5 क्या आएगा, 2, और 10 क्या आएगा, 1, तो मैं कहा रहा हो कि denominator जितना बड़ा होगा, result आपका उत कैसी पोकल रिलेशन है, कैसा रिलेशन है, इसके बीच में, inverse रिलेशन है, investment multiplier और MPS के बीच में, MPS जितना बड़ा होगा, investment multiplier उतना ही छोटा हो जाएगा, मेरी बात समझे या नहीं समझे, clear है, MPS जितना बड़ा होगा, investment multiplier उतना ही, क्या होगा, उतना छोटा होता चला प्रिवाद समझे या नहीं समझे एक लेरे तो इस पर इन्वर्स एलेक्षिन होता और यहां पर देखेंगे क्या होगा अब देखिए जब भी आप माइनेस करते हो तो बड़ी फिगर को माइनेस करते हो तो रिजल्ट क्या होगा और डिनोमिनिटर अगर आपका छोटा हुआ अब समझे एंपीसी मानलों की जिरो पॉइंट आप देखेंगे आपर एंपीसी जितना बड़ा आएगा एंपीसी जितना बड़ा होता चला आएगा डिनोमिनिटर अतना छोटा बनेगा नहीं समझे अब मेरी तनका में से पांच जार गटा और मेरी तनका में से दसजार गटा गटा ओगे मेरी तनका उतनी ही कम होती चली जाएगे तो इसी तरीके से MPC जितना बड़ा होगा, one में से घटाने के बाद, result उतना ही छोटा आएगा, मतलब denominator उतना ही छोटा बनेगा, और आपका denominator जितना छोटा बनेगा, आपके पास में क्या होगा, result उतना ही बड़ा आएगा, इसका मतलब क्या हुआ, कि अगर MPC बड़ा हुआ, तो result भी बड़ा आएगा, MPC इंक्रीज होगा, तो आपका investor multiplier भी बड़ा होगा, क्यों, आप देख लिजिए, example के लिए देख लिए, नहीं समझे मेरी बात तो, मैं यहाँ पर एक आपको MPC 0.2 ले देता हूँ, और एक मैं MPC 0.5 ले लेता हूँ, आप देखिए, investment multiplier के equals to, 1 minus MPC होता है न, तो देख लिजिए, 1 minus 1, 0.2 पे देख लेते हैं, क्या होगा, 1 upon, यह 0.8 आएगा, और क्या आगए, 10, solve करिए इसको जरा, क्या आगए आपके पास में, 5 बटा 4, 4 कमचा 1.125 आगया, और यहीं पर अगर आप K की value देखिए, कब, जब आपका 1 upon, 1 minus 0.5 आया, तो आप यहाँ पर देखिए, आपकी पास में 0.5 बचा, और solve करेंगा, तो क्या जाएगा, दो आजाएगा, तो आप देखिएगा, जब आपका MPC बड़ा है, इन दोनों में से, तो result क्या बन रहा है, बड़ा, और जब आपका MPC चोटा है, तो result क्या बन रहा है, आपका, चोटा बन रहा है, तो मैं यहीं बात कह रहा हूं कि MPS के साथ में इन डिरेक्ट रिलेशन होता है, MPC अगर बड़ा रखोगे, तो K की वैल्यू कम आएगे, MPS चोटा रखो, K की वैल्यू ज़्यादा आएगे, लेकिन MPC का डिरेक्ट रिलेशन है, MPC अगर आप बड़ा रखते हो, समझे, तो आपका जो है result investment multiplier भी बड़ा ही आएगा, और MPC अगर आप छोटा रखते हो, तो investor multiplier भी छोटा आएगा, क्योंकि बड़ा रखने पर figure छोटा बन जाता है, दिरेक्ट रिलेशन होता है, और इसके साथ में डिरेक्ट रिलेशन होता है, बस बात खता हो, clear है, समझे, आईए, अब आपके कहानी समझते हैं, भी या कि प्रिवीस रिख्जाम में जो आया वाय कोशन इसके उपर, वो क्या कहता है, सवाल ऐसे कुछ पूछा गया है आपसे, सवाल ये पूछा गया, कि explain the concept of investment multiplier, भी या क्या है investment multiplier, तो investment के respect में, जो investment म में कितने time change आया हमारे, हमारे national income में कितने time change आया है, इसको हम क्या बोलते है, investment multiplier कियाते है, explain the concept of investment multiplier, also explain its working, but कैसे काम करता है, discuss the relationship between the investment multiplier and the margin propensity to consume, मतलब के और MPC की बीचे relation बताना है, तो यहाँ पर investment multiplier का एक फार्मला दिया हुए, क्या कहरा है, investment multiplier is one of the most important concept, answer the Keynes theory, the multiplier is defined as the ratio of the change in income to the change in the level of investment, this one, clearance, hence the investment multiplier refer to the number by which the change in the investment has to be multiplied to find out the change in income, when investment increase by a certain amount aggregate income increase by a multiplier of that investment, this multiplier is called the investment multiplier, it show the relationship between the initial increment in investment and the resulting increment in the national income, it explains the relationship between the increase in investment and result increase in income, वही बात ही आप से कह रहे है, this one, क्या कह रहे है, for example, 50 क्रोड रुपे क्रोड रुपे क्रोड invested is made in an economy and brings a change in income by 250 क्रोड, then value of the multiplier will be 250 divided by 50, तो 5 आपका multiplier की value आगी, तो investment multiplier and MPC की उपर बात कर लेते हैं, जो कि मैं अल्रडी कर चुका हूं कि direct relation होता है, the investment multiplier shares the direct relation with the marginal propensity to consume, direct relation होता है, if MPC is given value, investment multiplier can be found out by the following method, इससे आप investment multiplier इससे भी निकाल सकते हो भाया, मैंने क्यों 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 गलत बात बोली है, आपको बता investor multiplier and MPC are directly related to each other, higher the value of MPC higher is the value of K and vice versa, for example MPC is 0.5 then दिखा दिया, and K equals to 2 and MPC is 0.75, K equals to 4, so MPC जितना बढ़ा हुआ, आपका investor multiplier भी बढ़ा आया, अगर MPC आपका बढ़ा हुगया, तो multiplier भी आपका बढ़ा हुआ, तो direct relation है, clear है, नहीं, समझेंगे, बात समझें या नहीं समझें, clear है यहां तक, देख लिजिए पहले, कोई doubt है, तो पूछ लिजिए, direct मतलब का यह है, कि MPC अगर ज़्यादा होगा, तो आपका K की value भी ज़्यादा आएगी, और MPC अगर आप छोटा रखोगे, तो K की value भी छोटी आएगी, तो अगर K ज़्यादा रखते हैं, तो MPC ज़्यादा रखते हैं, तो K भी ज़्यादा आता है, तो दोनों में क्या है, direct relation है, अगर MPC बढ़ाओगे, तो K भी बढ़ेगा, MPC कम करोगे, तो K भी कम हो जाएगा, इसे कहते है direct relation, झार रखते हैं, तो K एर ढ़ी यार्गे, यार्ण्यादा रखते हैं, तो K जड़ादानी कम चार रखते हैं, तो K ऑल लाह से ले ग्रादानी करोगे, तो K झाल एम उल यार्गे, तो K तो झाल हाँ समझे लेंगे सब समझे लेंगे अब देखीएगा अब यह क्या केस है working on investment multiplier मतलब कि investment multiplier किस तरीके से काम करता है सवाल यह है कि investment multiplier किस तरीके से काम करता है तो इसका मतलब यह हुआ कि मेरा सवाल क्या है कि investment multiplier कि किस तरीके से काम करता है एक स्टूडेंट का सीधा सवाल मेंसे हो सकता था क्या हो सकता था सर एक बात एक बच्चा मेंसे सवाल ही पूछ सकता था समझेगा जरा एक बच्चा कहता सर हमने सरकार ने एक investment करा मालो 800 क्रोड रुपए बोला कि यह फलाय बना दो यह investment हो गया यह 800 क्रोड मज़ूरों के इंजिनिरों के तंखा के रूप में जैंगे construction का जो सामान आएगा उस factory के मज़ूरों को पैसा मिलेगा तो मतलब लोगों की आई बनेगी सरकार अगर 800 क्रोड खर्च कर रही है तो वहाँ पर काम करने हैं मज़ूर इंजिनियर जो construction का material आ रहा है वह जो transportation कर रहे हैं उनका उनको उनकी तंखा और जो factory में सामान बन रहा है उस सामान को पे करे कई ने कई लोगों की आमदनी बनेगे तो एक बच्चा मुझसे पूछता है कि सर एक मुझे चीज बताए जरा कि अगर मेरे पास में इन्वेश्मेंट में चेंज मेरे पास में अगर 800 क्रोड रुपए का गवर्मेंट ने करा है तो सर एक बाब बताओ कि यहाँ पर इंकम म मदन इस भी 800 क्रोड रुपए के यह यह आएगी तो मतलब कि यहाँ पर क्या हुआ कि की वैल्यु तो वन होती है वन होगी बात पहले सुलो आपaux तो के की वैलु तो बन होने चाहिए बढ़ आपके आप बता रहें कि की वैलु चार पांस तो के की वैलु जादा कैसे हो जाती है जितना हम investment कर रहे है उससे ज्यादा कैसे income हो सकती है सवाल आपका यहां एक बास समझेगा सवाल तो यही तो है ना working of investment सब्सक्राइब किस तरीके से आपका काम करेगा कि है जो मैं अभी एकजम्पल ले रहा हूं कि सवाल क्या कि सब्सक्राइब तो यहां पर मैं मुल्टिप्लाइर काम कैसे करता है समझेगा तो यहां पर मैं मुल्टिप्लाइर की वैल्यू एंपीची तुभी अग्जूमिग ठीक है कुछ भी संजाने के लिए कुछ भी मान रहे हैं मान लेते हैं लेट एंपीची को सुझ जीरो पॉंट डीट है आप वह क्यों मान रहे हो अरे भाई कोई भी एकिनॉमी कि इंकम में जो चेंज आता है तो क्या कंजम्शन में चेंज क्या कुछ तो करती है चेंज तो कुछ भी मान लो जीरो पॉंट आपका जीरो पॉंट डीट क्यों मान अवे जीरो पॉंट दो मान लो मेरे भाई मुझे उससे कोई दिखकर नहीं है समझे नहीं समझे मस्ताने की चाह रहा हूं कि जब भी इंकम में चेंज आएगा तो क्रूर मैं बात करता हूं MPC की चलिर है तो सबसे पहले 800 क्रूर आया और मैं यहां पर बात करता हूं MPC मतलब कि 0.8 की तो लोग अपने कंजम्शन में कितना डाल देंगे कंजम्शन पे कितना डाल देंगे तो लोग कंजम्शन पे डाल देंगे यहां पर कितना इसका जो है 80% तो 600 40 कंजम्शन कर लेंगे बाकी रेश्ट उफ क्या हो जाएगा लोगों का बाकी लोग का रेश्ट ओफ क्या हो जाएगा लोग का रेश्ट ओफ सेविंग हो जाएगा तो आर्ट से दो सो और चालिस एक सो साथ लोगों की इंकम बन गई लेकिन लोग अपने इंकम को बचा थोड़ी लेंगे उसका कंजम्शन करेंगे तो मालब MPC 0.8 है तो मालब 80% तो बात समझे और उससी तरीके से फिर क्या होगा उसके बाद दोवारा से बो छहेसो चालिस जो कंजम्शन करा वो कहीं न कहीं लोगों की इंकम बनी या नहीं बनी वहा है worried कि दॉवारा किसी की आए बन गई 640 रुपे दुवारा आए बनी या नहीं बनी बताइए ज़रा इन्वेश्टर मुल्टिप्लार समझा रहा हूं क्या आए बनी इसका दुवारा क्या होगा एकनॉमिट 0.8 कंजंशन कर लेगी तरी बात समझे या नहीं समझे इसी तरीके से आप से क्या कह रहा है यह कि सपोर् इसक्त्र इन्वेश्म तादिंग कर त्रीके नहीं समय औरा सम्झे भी जेड इसरे में क्या एक्ञवर विकस्त आएवश्वम्, यूंत करोड आएगाया। और बढ़ गया इधा सेकेंड राउंड 80% अप दा अडिशनल इंकम चेशाइस क्रोड का पांसो बारा क्रोड विल बी स्पेंड on the कंजम्शन रिमेंग विल बी सेब और दिस मल्टिप्लियर प्रोसेस गो ओन विद दा कंजम्शन expenditure in every round being 0.8 of the additional income received from the previous round तो हमारे यहां पर देखेंगे कोल मिला करकर करके आप देखेंगे सारी कि सारी saving करते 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 धीर आपका 800 रुपे में से कितने कितने बच रहा है पहले राउंड में कितना बचा पहले राउंड में आपका जो है 160 बचा फिर उसके बाद आप 640 खर्च कर रहा हो फिर एक नौमी में किसी की income बनी इक नौमी ने फिर से उसमें से जीरो पॉंट कंजम्शन कर लिया तो उसका 80 पसंद द्वारा वो कंजम्शन कर लेगा पर बचेगा रहसे करते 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 सारा का सारा जो है वह आठ सो जो शुरू में इंकम होईती ना दीजरी सारा सेविंग में चली जाएगी और आपके जो income है वह कित्ती बन गी वह चार हजार करोड़ बन गी इनका वह बन जाएगी आपके यह वह बात कहा रहा है तो यहां पर investment multiplier आपका डिल्टा वाई डिल्टा एक पॉस्ट्र क्या आगया आपके पास में फाइव आ गया जिसको हमने ऐसे निकाला है यह बात सजमा है तो economy में यह नहीं होता है यह मैं सोचेगा कि राजा महराजा या सरकार ने अगर 800 क्रोड का इंवेस्ट्मेंट करा और जब उस पैसे को लेगे consumption करने के लिए जब वो निकलेंगे तो एक बार बताओ कि वो दुबारा लोगों की आए बनेगी या नहीं बनेगी तो रास्टे आए क्या सरफ 800 क्रोड का ही रह गया या फिर वो बढ़ा वो दुबारा से रास्टे आए वो लोगी 644 क्रोड और दुबारा से लोग क्या करेगी इसको expense कर देगी फिर से लोग इंकम बन गए और लोग फिर से इसका फिर से एंपीसी के coding इसका 80% दुबारा से क्या कर देगी खर्च कर देगे इस तरीके से लोगों की income multiple times बढ़ती है clear है ना तो कितरे इन्वेस्टमेंट मल्टिप्लायर बात समझे या ने समझे clear है कि इसमें समझाने कोशी कर रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट मल्टिप्लायर आपने कुछ इन्वेस्ट करा उतना ही नेशनल इंकम नहीं बढ़ा उसके मल्टिपल्स में नेशनल इंकम बढ़ेगा बात समझे या नहीं समझे क्यों हमें जो इन्वेस्ट करा वो तो एक राउंड की income बनेगी लेकिन वह उसमें से क्या करेंगा दुबारा वो लोग भी तो खर्च करे हैं आप जो मुझे पैसा देते हो जो मुझे फीज देते हो तो तो लोग के आंदर ही मंती निहीं बंटि आपकी पैसे से अब जिस पर मैंने करता है निस में आपका वही पैसा कितने काम काम आजाता है समझेगा इस दिए तो आपने तो मुझे फीज दी हजार रुपे फीज दे दी आपने मुझे अब आपना फीज दे दी मैं आसी पसंट भी यह कंजम्शन करता हूं तो मैंने दो सुपर डाले वह भी इनमेश्टम बैंक बाग दिये आठ सुरू मैंने खर्च कर दिये तो अब देखेगा अजार आपने फीज दी तो आपको लग रहा है कि हाजार रुपे आपने इंवेश्टमेंट कर रहा तो अजार रुपे मेरे इंकम होगी हाँ मेरी हजार रुपे इंकम है बड़ आट सुरू पर उसकी इंकम होगी अब वह भी क्या गरेगा बीस पसंट अगर नेचर तो बीस समझें यह नहीं समझें कि चार जार कैसे हुई कितने यह पहले राउंड का आपका आठ सो करोड है ना यह सब एड करते चलोगे ना कि दूसरे राण में इतनी इंकम जन्नेट्यूटी से राण में इतनी चुत्य राण में इतनी अग्जामपल लिया था आपका अपना वह बात समझ रहे हो इसी टेक्निकल चीज़ें भाया रट्टा मारके नहीं आएंगी मैक्रो तो फिर भी आसान थी मैक्रो तो है मैक्रो उससे ज्यादा आसान है लेकिन अगर समझ लिया जाए तो अब एक बाद समझेगा के कोस्टू वन अपन में वन माइनिस एंपीसी एगरी करते हो यस करते हो के की वैलू क्या वन पॉसिबल है सवाल है मेरा यह क्या ऐसा है आपसे पूछ रहा हो के कोस्टू वन कब आएगा के कोस्टू वन कब आएगा के कोस्टू वन जब आएगा जब आपका यहां पर एं कि मैं बताए था लास्ट क्लास में तो अब बताए इंकम में चेंज आने के कम क्या MPC जीरो हो सकता है MPC कभी जीरो नहीं होगा तो यह वैलू वन कैसे आएगी नहीं आएगी कभी बादा संजे क्लिर है करें कैट क्या सुझा होगा सवाल यह कि जी रूताब होगा जबी MPC1 हो क्या MPC1 हो सकता है कभी दिनी हो सकता है MPC1? क्यों? MPC1 होने का मतलब क्या हुआ? कि बह्या जितना income में चंजाया है, सारा का सारा MPC1 का मतलब क्या है, मेरे बच्चे, MPC1 का मतलब क्या हुआ? डेल्टा-C upon डेल्टा-Y equals to one, मतलब डेल्टा-C equals to डेल्टा-Y, मतलब जितना income में चेंज आया, सारा का सारा consumption में भी उतना ही चेंज आया, कभी ऐसा होता नहीं है, इसलिए कभी आपके पास में जब MPC one नहीं होगा तो बताइए यह किस तरीके से one में zero नहीं हो सकती है क्योंकि आपका MPC कभी जीरो नहीं हो सकती है क्योंकि आपका MPC कभी इंफिनिटी अगर यह 1 हो गया MP से कभी तो यह कभी भी results ऐसे देखने को नहीं मिल सकते हैं क्योंकि कभी भी यह ना तो 0 होता है ना यह 1 होता है 0 होगा तभी 1 आएगा ठीक है और 1 होगा तभी 1 में से 1 के 0 इंफिनिटी आ जाएगा clear है मेरी बात समझे यह possible केंज कहता है इंकम में जब भी change आता है तो सारा consumption पे नहीं जाता है तो इसका मतलब है कभी भी आपके पास में MPC की value 1 नहीं हो सकती है इसका मतलब ही होगा कभी भी के की value फिर इंफिनिटी नहीं जाएगी और केंज कहता है कि income में जब भी change आएगा तो कि वाई इस दा वैल्यूफ मुल्टिप्लायर ग्रेटर देन यूनिटी सवाल आप से पूछा बहिए कि क्यों के की वैल्यू ऑल्वेस आप तो जानते हैं इस बाद को क्या क्या जानते MPC always zero से बड़ा रहेगा एक से छोटा रहेगा यह पूछ रहा है कि के हमेशा ग्रेटर देन बन होता है मलब के एक्वल की नहीं होता है मलब बन के एक्वल की नहीं होता है तो यह वही कह रहा है कि one से उपर value होती है वाई is the value of multiplier greater than unity मतलब बन इनिशल इंक्रिमेंट मेंट इननेंट इंच्मेंट मॉल्टिप्लार केन आल्सो बी कैल्कुलेटर विद थे हैल्प आप दर्माजिन प्रोपनिटी तूसे मैं बता रुखा है आपको इस तरह किसे आप निकास कहते हैं multiplier, multiplier shares a direct relationship between MPC, मैंने बता रखा है आपको already के K और MPC के बीच में, relation कैसा पाय जाता है, direct पाय जाता है, clear है जी, आपके कहता है, multiplier shares a direct relationship between MPC and inverse relationship between MPS, the value of the value of investment multiplier is always greater than 1, because if MPC is 0, then the K will be equal to the 1, but MPC is always greater than 0, as it shows the additional consumption due is increased in income, hence the value of the investment multiplier will always greater than 1, मेरी बास समझे या नहीं समझे, clear है, अब अगली कक्षा में, explain the working of multiplier when the increase in investment is economy is 100 crores and MPC is 0.5, but most most important question है, ऐसा कोई भी case आपके पास में, आपका ask, तो मैं कल चर्चा कर चुका हूँ, इस बात को दुवार में चर्चा कर लूँगा, तेवल बना करके, तो कल कुछ हम numericals की भी practice करने वाले हैं, इस तरीके से, तो कल का session एक शानदा session कल का भी होने वाला है, अब 10 year Hindi में भी हैं, इंग्लिस में भी है, मार्केट में जाएं, ले लिए आपके घर के आसपा stationery के दुकान होगी, जरूर होगी, बिल्कुल है Hindi medium में, next class में दोनों लगा दूँगा है Hindi English, इसको अच्छे साफ साफ टाइप करवा करके मैं आपको दे दूँगा, ठीक है जी, अगली class पांच विए है मेरी तो उसका पांच भज भी गया है, ठीक है मिलते हैं फिर नेस class में जी,